Good morning 9th or 10th standard आज हम factorization का part 2 कर रहे है बट factorization का part 2 करने से पहले जो मैंने कल homework बेजा वो जरूर कर लेना अब हम आगे बर रहे है factorization part 2 मैंने आपको समझा था कि factorization का जो part 1 है उसमें आगे number नहीं होता है यहाँ पर number नहीं होता है बट अगर factorization का part 2 मैं क्यों कह रहा हूँ आज जो भी होगा आगे कोई नहीं number होगा जैसे 2x square, 4x square, 5x square तो उसमें हमारा जो method है minor change हो जाएगा कल कैसे मैं कर रहा था? डारेक्ट दो bracket बना के आज भी process तो वही है उसमें minor change है जैसे करना क्या है इस तरह के अगर factorization निकालने है जैसे आगे 2 लिखा है तो आपको करना क्या है फस number को कर लो लास number के सब multiply तो यह हमने किया 2 को अगर मैं 36 से multiply कर रहा हूँ that is 72 process वही है कल काई? 72 के ऐसे factor निकालो 72 के ऐसे factor निकालो जो प्लस करने से 22 आजए प्लस करने से 22 आजए 72 के factor जो प्लस करने से 22 आजए अब आपको यहां क्या सोचना है प्लस करने से 22 ऐसे तो 72 के factor बहुत हो सकते है जैसे कुछ factor की मैं बात कर रहा हूँ 2 into 36 भी 72 के factor है उसी तरह से 18 into 4 अगर कोई करे तो वो भी 72 के factor है 18 x 4 अगर हम कर रहे है तो 18 x 4 जा 72 वो भी 72 के factors में आता है अब हमें क्या चाहिए कि प्लस करने से 22 आ जाए यस प्लस करने से 22 भी हो रहा है तो यह हमारे factor हो गए यह हमारे लिए factor हो गए अब हमें करना क्या देखो first number आपको same रख देना है 2 x square और 18 और 4 में बड़ा number कौनसा 18 तो यहां रख सकते हो आप 18 x पीछे रख सकते हो 4 x और last वाला number तो same ही रखना है 36 last वाला number आपको same रखना है 36 बाकी रह गई sign sign हम किस तरीके से adjust कर रहे है देखो यहां मैंने रखा है 2 x square 18 x और 4 x रख दिया sign मैं कैसे adjust करूँगा यह वाली sign आपको यहां as it is दे देनी यह वाली sign आपको as it is दे देनी है बाकी रह गई है sign this sign is combination of this two sign यह दो sign की combination अब आप check कर लो यहां भी plus है यहां भी plus तो यहां आपका plus ही आएगा अब हमारे लिए sign का कोई जंजट नहीं है नहीं तो मुझे पता है इस तरह के sum में students खा sign की mistake करते है अब हमारे पास 4 term हो गए यह दो term यह हो गए अब simple common निकाल आए जैसे 7th 8 में करते थे 18 x 2 x तो इसमें से मैं 2 x common ले रहा हूँ बाकी क्या रह जाएगा x रहेगा plus 9 रहेगा सैम यहां मैं 4 common ले रहा हूँ 4 लिया जैगा x और अगर 36 में से 4 common निकाला देखो 36 में से अगर 4 common निकाला तो 4 into 9 36 होता है 4 अगर common निकाल गया तो bracket में क्या रह जाएगा 9 आप चेक कर सकते हो दोनों ब्रेकेट हमेशा सेम रहेगी तो हमारे लिए एंसर आ गया 2x प्लस 4 और दूसरी ब्रेकेट आपकी लिखी जाएगी x प्लस 9 तो ये हो गए इनके फैक्टर कल के और आज के मैथड में एक ही फरक है कल हम ड्रेक ब्रेकेट बना सकते थे जो आज आप ड्रेक ब्रेकेट नहीं बना सकते हो क्योंकि हमारे पास आगे नंबर दिया हुआ अगर आगे नंबर दिया गया हो तो आप ड्रेक ब्रेकेट नहीं बना सकते हो अब दूसरा सम में करके दिखा रहा हूँ जैसे के लिखा हुआ है 2X square प्लस 19X प्लस 45, 2X square प्लस 19X प्लस 55 परना क्या है, पहले नमबर को last नमबर से multiply करूँ, तो जैसे ही मैंने 2 को 45 से multiply किया, that becomes 90, अब 90 के ऐसे factor ले लो, जो plus करने से, क्योंकि यहाँ पर sign plus की है, प्लस करने से 19 आ जाए, 90 के ऐसे factor जो plus करने से आपके 90 आ रहे हो, तो सोचो 90 के तो factor बहुत होंगे, जैसे कोई सोचेगा 45 इंटो 2, 90, बड़ क्या 45 को 2 प्लस करने से 19 आता है क्या, नहीं आएगा, कोई 30 इंटो 3 भी सोच सकता है, 30 इंटो 3 भी 90 होता है, बड़ क्या 30 को हम 3 से multiply करेंगे, तो 90 तो आ जाएगा, बड़ 30 में 3 प्लस करने से 33 होगा, वो तो 33 आ जाएगा, तो अब हमें क्या करना है, ओके तो 90 के हमने factor देखे, 45 इंटो 2, मैंने आपको क्या कहा था, 90 के ऐसे factor जो plus करने से 19 आ जाए, अब आप इन दोनों को plus करो 19 नहीं आएगा, बड़ 90 के एक factor ऐसे भी है, 10 इंटो 9, अब 10 इंटो 9 करने से 90 तो आ जाएगा, अगर हम इनको plus करते हैं, तो 19 भी मिलना है, बड़ ये वाला factor हमारे लिए perfect है, करना क्या है, पहला time 2x square है, सेम रख दो, कौन से factor आए, 10 और 9, तो यहाँ बड़ा नंबर रखो 10x, यहाँ रख लो आप 9x, और पी छे, plus 45 है, तो वो सेम, plus 45 रख दो, सेम, अब साइन कैसे करोगे, साइन कैसे दोगे, पहरी साइन plus की है, यहाँ मैंने plus लगा दिया, आगे देखे, इन दो साइन का combination मैंने आपको कहा था, तो plus plus यहाँ आपका क्या आ जाएगा, plus आ जाएगा, सेम बे में, अब आपके पास 4 factor है, हमें निकाल ले, इनके factors, हमें निकाल end में से common, अब 2x और 10x, इसमें से मैंने common ले लिया, तो 2x common आ गया, 2x common आ गया, रह गया x, 10 में से 2 common आ गया, remaining 5, यहाँ पर अगर हम देखे, यहाँ 9 common आ रहा है, तो आप इसे 9 common रख सकते हो, remaining is x plus 45, so you got 2 bracket, first one is 2x plus 9, second one is x plus 5, तो आपकी पहली bracket आई, x plus 9, और दूसरी bracket आगई, x plus 5, दूसरी bracket आपकी जो आई, x plus 5, कुछ इस फ्रंस confuse होते है, 45 में से 9, तो कभी भी ऐसे confusion आपको करना क्या है, यह 45, 45 सोचो 9 into 5 होता है, उन में से आपने 9 को common ले लिया, बागी क्या रहे है, 5, दोनों bracket आपकी सेम आ ज गए, कुछ और में रख देता हूँ, अब यह सम आप observe कर लो, यहाँ मैंने लिखा है, 2x square plus 1x minus 45, अब आगे का संदों ने check कर लो, सेम ऐसा ही है, 2x square plus, यहाँ पर 19x था, यहाँ प्लस 45, फेक्टर मैंने जान जूच के सेम रखे है, जाके आपको difference के लिए हो, क्या लिखा ह अब 2 को multiply करो 45 से, जैसे मैंने 2 को 45 से multiply किया, that becomes 90, 90, अब मुझे क्या करना है, 90 के ऐसे factor निकालने है, जिखो sign का क्या importance है, फोर जब पहले हमने देखा था, यहाँ प्लस था, तो मैंने का था, प्लस करने से 90 आजाए, अब यहाँ मैं क्या कह रहा हूँ, 90 के ऐसे factor, यहाँ क अब 90 के factor थोई देर पहले हमने देखा था, 90 के factor है, 10 into 9, 90 माइनस करने से वाना आजाए, yes, 10 में से 9 माइनस करो वाना आजाएगा, करना क्या है, यहाँ पर आपको दिखा देना है, 2x square, sign कौन से number कौन से आए है, 10 और 9, तो 10x और 9x और माइनस का 45 सेम रख दिया, sign कैसे दे यह वाली sign मैंने आपको कहा था, सेम रख दो, और इन दोनों का combination यहाँ आएगा, तो plus minus अगर हम करते है, plus minus क्या रहेगा, minus, अब common निकलना है, 2x और 10 में से common क्या निकलेगा, 2x common निकल जाएगा, क्या रहे जाएगा, x रहेगा, और plus 10 है, उसमें से हमने 2 common ले लिया, तो बाकी remaining रहे जाएगा, 5, सेम रहे में, minus के 9 रहे यहाँ पर minus के 9, और 9 common निकलने के बाद क्या रहेगा, x 45 में से, अभी भी मैंने समझाया था, 9 into 5 मतलब 45, आप उसमें से 9 निकल लेते हो, तो अंदर क्या रहेगा, 5, और sign देखो, यह minus minus, यहाँ पर क्या आजाएगा, plus, मै यहाँ पर आपका आगया, 2x minus 9, and second bracket is x plus 5, तो यह इस तरह से आपके क्या हो गए, दोनों bracket बन गए, सेम वे में, एक और मैंने कहा था, एक और number try करते हैं, 2 नहीं होना चाहिए, अब देखो, 3 है, 3 को मैंने क्या किया, 150 से multiply किया, जैसे मैंने 3 को 150 से multiply किया, it becomes 450, यह आपके 450 अब 450 अगर जो आया है, तो मैं क्या सोचूँगा, 450 के ऐसे factor, जो minus करने से 15 आजाए, minus करने से 15 आजाए, तो थोरा जान से देखो, ऐसे तो बहुत सारे factor होंगे, बढ़ आपको बता है, 30 को जब हम 15 से multiply करते हैं, तो 450 आजाए, यह सब practice से आजाएगा आपको, 30 को 15 से multiply करें तो 450 और 30 में से 15 minus करें, तो क्या हैगा, 15 हमें भी क्या चाहिए, minus करने से 15, आगया minus करने से 15, कौन से factor हमने find out किये, 30 और 15, यहां में क्या करना हूं देखो, 3x square as it is रख देता हूं, क्या factor मैंने डूने थे, 30 डूना था, 30x, दूसरा 15x डूना था, minus का 150, sign कौन सी देनी है, यह वाली sign as it is रख दो, और इन दोनों का combination यहां आ जाएगा, तो यह हो जाएगा, minus minus plus, अब इन में से common अगर हम निकाले, तो 3x common ले सकते हो, 3x, क्या रह जाएगा, x, sign कौन से, minus, 30 में से 3 common रहेगा, कितना रहेगा, 10, same way में यहां देख सकते हो, क्या common आ रहा है, plus की sign as it is 15 common आ रहे, क्या रहेगा, x और minus, यहां पर आपका 150 है, 150 में से मैंने 15 common निकाल लिया, क्या रहेगा, 10, और sign देखो, minus plus, तो यहां minus, तो आपकी दो bracket से हम आ गई, x minus 10, x minus 10, तो यहां पर आपका आ जाएगा, 3x plus 15, same way में दूसरा आएगा, x minus 10, इस तरह से, किसी भी number के factors हो, आगे कोई भी number हो, आप आराम से उसे solve कर सकते है, यह main practice है, जो 9th, 10th में बहुत जादा useful होने वाली है, हर chapter में आपका use होगा, ऐसे तो factorization में बहुत सारी चीज़े हो सकती है, identities बहुत सारी होती है, बट जो 9th में और 10th में useful होने वाली है, वो identities मैंने आपको यहां पर करव और extras हम आपको practice के लिए बेजे जाएंगे, कल से आपका 10th standard में start हो जाएगा chapter 1, क्योंकि already हम 14 और 15th chapter complete कर चुके है, chapter 1 start हो जाएगा, और 9th standard में आपका start होगा chapter 2, क्योंकि 1st chapter already हमारा complete हो चुका है, तब तक आप पुराने वीडियो जो जो जितनी बार भी time मिल रहा है, repeat कर करते रो तो आपका revision होता रहेगा, तो बाकी हम कल देखेंगे next video में